Hello friends, welcome back to this channel दोस्तों इस वीडियो में हम लोग Grasim Industries Limited के लिए बात करेंगे जैसा कि आपको पता है आदित बिला ग्रूप की बहुती बड़ी फ्लैक्शिप कंपनी है Grasim Industries Limited दोस्तों इससे जोड़ी हुई एक अपडेट है हम डिसकस करेंगे लेकिं देखें लाज्ट ट्रेडिंग सेशन में 1.23% की गिरावट के साथ यही स्टॉक बंद हुआ मार्केट कैपलाजेशन दोस्तों इस कंपनी की है 99,515.29 करो रूपए और इसका 52 वीग लो है 610.70 का और हाई है 1614.20 का अगर हम देखें तो इसके अंदर लाज्ट ट्रेडिंग सेशन में डिलिवरी 26.58% एनसी पे और बीसी के ऊपर 20.15% कल एनसी पे टोडल वॉलिम टेर किया गया 6,09,167 दोस्तों आप आपको बताना चाहूँगा इस कंपनी के अंदर प्रमोर्टर's के हाथ में क्या हिस्सेदारी है आपको पता होना चाहिए देखिए प्रमोर्टर्स ने अपने होल्डिंग को बढ़ाया है लास्ट कोबर में देखेंगे मार्च जून कोबर में तो मार्च क्वाटर में इनके पास 41.8% की होल्डिंग थे उसमें से बढ़ करके उसमें 42.1% अब कर लिया है और इच्छी बात है कि इन्होंने गेरी भी नहीं रखा अपने शेयर्स को FIIs के हाथ में 15.1% की होल्डिंग है DIs के पास 16% है और पब्लिक शिरोल्डिंग 26.6% है तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं इससे जुड़ी हुई एक लेटिस्ट अपडेट के बारे में लेकिन शुरू करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप डीमिट अकाउंट या ट्रेडिंग काउंट ओपन कराना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए एक लिंक डॉप किया गया है दूसरी रिक्वेस्ट कि अगर आप इस चैनल को फर्स टेम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर से हिट करिएगा उससे आपको किसी भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस नहीं होगी दोस्तों ग्रैसिम इंडस्ट्रीज लिमिटेड जो है रिन्यू सुरिया उदय के अंदर 26% की सिदारी एक कोयर करना चाहता है और यह एक्चुली में देखा जा तो रिन्यू सुरिया उदय के साथ पावर परचेस एगरिमेंट साइन कर दिया है ग्रैसिम इ कोई प्रिन इनर्जिस इनर्जीर स्लूशन यह का डिसको नाम है रिन्यू सुरिया उदय तो रिन्यू सुरिया उदर से पावर जो की अधिए दोस्तों यहां पे जो purpose है इस agreement का वो यही है कि 17.6 मेगावाट के wind solar hybrid power plant को यहां setup किया जाएगा गुजरात के state of गुजरात में यानि गुजरात के अंदर जहां पे power generate जो होगा वो directly exclusively grassim industries limited को supply किया जाएगा captive rules के अंतरगत दोस्तों hybrid यहां पे power है hybrid power means wind power भी होगा उसमें होगी और solar power भी दोनों का mixture होगा और यह जो project होगा this will be operated by renews surya जो की एक power producing company है total capital company की जो हो जाएगी initially rupees 58.89 करो रुपे होगे जिसमें से 15.31 करो रुपे जो है grassim industries procure करेगा जो की 26% बनता है और renew green energy solution limited जो है 43.58 करो रुपे यानि 74% की 74% का contribution इसका promoter company कराएगा राइट तो दोस्तों यह थी एक update grassim industries limited को लेकर के I hope कि आपको information समझ में आई and I hope you liked it अगर आपको content अच्छा लगा तो like करके encourage कर सकते हैं इस वीडियो को और अपना ख्यार लखे I will see you updating something next time with next information take care